So hello and welcome guys, आज के वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं, ये ट्यूटोरियल नंबर सिक्स रहेगा कि आप अगर बटन पे क्लिक करते हैं तो दूसरा एक्टिविटी में कैसे जा सकते हैं गाइस App Builder में, वो आज हम इस वीडियो में सीखने वाले हैं। तो बाकी के ट्यूटोरियल मैंने बताया था कि आप जो है टोस्ट मैसेज कैसे शो करवा सकते हैं, बटन पे क्लिक होगा तो टोस्ट मैसेज कैसे शो करवा सकते हैं, स्प्लैश स्क्रीन कैसे क्रिएट कर सकते हैं। तो गाइस मैंने ये सारे पे ट्यूटोरियल ऑलरेडी बना रखे हैं, अगर आपने नहीं देखा है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, आप चाहें तो वहां से सारे वीडियोस को देख सकते हैं। फिलहाल हम जानने वाले इस वीडियो में कि बटन पे क्लिक होगा तो हमारा दूसरा एक्टिविटी मतलब सेकेंड पेज में कैसे चला जाएगा, वो हम इस वीडियो में सीखने वाले हैं अपने एंड्रॉयड फ़ोन की मदद से। वीडियो को लाइक और शेयर करते रहिएगा। चलिए मोबाइल स्क्रीन पर ले चलते हैं और वहाँ पे मैं आपको बताता हूँ।
राइट गाइस, सो यहाँ पे मैं मोबाइल स्क्रीन पे आ गया हूँ और आपको मैं दिखाना चाहूँगा, यहाँ पे देख सकते हैं। सबसे पहले मैं बता दूँ कि अगर आपने बाकी का ट्यूटोरियल्स नहीं देखा है तो देख लीजिएगा, मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया हूँ प्लेलिस्ट का, आप चाहें तो सारे वीडियोस को देख सकते हैं। ठीक है गाइस, तो सारे वीडियोस को आप ज़रूर देख लीजिएगा एक बार, ताकि आपको समझने में परेशानी ना हो। तो देख सकते हैं कि यहाँ पे हमने यूट्यूब में अपने चैनल में टोटल सिक्स वीडियो जो है अपलोड किए हैं। ये प्लेलिस्ट है हमारा, तो ये प्लेलिस्ट में जा करके आप जो है सारे वीडियोस को देख सकते हैं मेरे चैनल से। ठीक है, तो ये हमारा प्लेलिस्ट है। अब यहाँ पे बात कर लेते हैं कि आपको उसके ये क्या करना होगा गाइस। सबसे पहले चलने जाना होगा आपको यहाँ पे App Builder में। ठीक है, और App Builder को ओपन करते ही यहाँ पे देख सकते हैं, सबसे पहले हम क्रिएट करेंगे, यहाँ पे ऐप ट्री में जाएंगे। ठीक है, ऐप ट्री में जाने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं कि मैंने ऑलरेडी क्रिएट कर रखा है ये प्रोजेक्ट। पहले मैं एक्सपेरिमेंट करता हूँ उसके बाद तो यहाँ पे चलिए मैं सेपरेट बताने वाला हूँ। सबसे पहले बैक कर लेंगे, यहाँ पे जितने भी प्रोजेक्ट हैं वो आपके शो होंगे। ठीक है, उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं ऊपर में अगर आप इस पर क्लिक करेंगे प्लस वाले आइकन पे, तो यहाँ पे न्यू प्रोजेक्ट आपको क्रिएट करने का ऑप्शन आ जाएगा। तो सबसे पहले हम इसका नेम दे देते हैं button click open next page. ठीक है, तो यहाँ पे इसका नेम दे दिया। आप चाहे तो ऐप का आइकन भी चेंज कर सकते हैं, मैंने ये सबसे रिलेटेड सारे वीडियोस बना रखे हैं, आप चाहें तो देख सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे टिक कर देंगे। टिक करते ही यहाँ पे जो है ये फर्स्ट में आ जाएगा आपका। ठीक है गाइस, तो अब हम इस पर जाएंगे और यहाँ पे देख सकते हैं बहुत सारे ऑप्शंस आपको देखने को मिलेगा। फिलहाल हम अभी कुछ नहीं करेंगे, यहाँ पे ऐप ट्री में जाएंगे। जितने भी कोडिंग्स करते हैं इसमें App Builder में ऐप ट्री में करते हैं। ठीक है, तो आपको हमेशा ध्यान रखना है। अब यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पे आप अगर देख रहे होंगे तो बहुत सारे ऑप्शंस हैं। अगर आप मेरे बाकी का ट्यूटोरियल्स देखे होंगे तो आपको पता होगा कि ये सब फीचर्स क्या होते हैं। मैंने ऑलरेडी ये सबसे रिलेटेड मैंने एक्सप्लेन कर रखा है, तो आप वो बाकी के वीडियोस को देख सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले अगर हम इसे रन करते हैं ऊपर में क्लिक करके, तो यहाँ पे रन करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं ये जो है अभी हमारा सिंपल एप्लीकेशन है। मैं अभी अब ये रन हो रहा है, रन होने देते हैं। ये सिंपल एप्लीकेशन है, रन होने के बाद जो है यहाँ पे ये इंस्टॉल हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे इंस्टॉल होने देते हैं। तो देख सकते हैं यहाँ पे इंस्टॉल करने का ऑप्शन आ गया। अब यहाँ पे रन हो गया, इंस्टॉल हम कर लेंगे। यहाँ पे ये देख सकते हैं हेलो का हमारा अभी शो हो रहा है, ठीक है। तो हम अभी क्या करेंगे, अब इसको थोड़ा सा बैक करेंगे, ठीक है। तो ये हमारा टेक्स्ट शो हो रहा है ओनली। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे कि देखेंगे अगर फीचर्स में अगर आप क्लिक करेंगे प्लस वाले आइकन पर तो देख सकते हैं हमारा एक मेन एक्टिविटी है, मतलब हमारा पेज जो है होम पेज है, ओनली मेन एक्टिविटी है, जैसे स्केचवेयर में होया करता था, ठीक है। तो यहाँ पे इसके अंदर जाएंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे रिलेटिव लेआउट के अंदर जो हमारा है एक व्यू के अंदर जो है हमारा टेक्स्ट व्यू है, देख सकते हैं ये टेक्स्ट व्यू है, टेक्स्ट व्यू जो कि हेलो करके हमारा जो शो हो रहा था, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं ये टेक्स्ट व्यू है जो कि टेक्स्ट में हेलो करके शो हो रहा था। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे कि हम यहाँ पे जब हमारा एप्लीकेशन ओपन होगा तो मेन एक्टिविटी में ही रहेगा। हम यहाँ पे टेक्स्ट व्यू की जगह जो है बटन सेट करते हैं। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, इस पर क्लिक करना है आपको, ठीक है। इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं ये वाला आपको जो है ऑप्शन आ जाएगा। आप इस पर क्लिक करके जो है डायरेक्टली यहाँ पे एडिट कर सकते हैं। तो हम इस पर एडिट वगैरह कुछ नहीं करेंगे, यहाँ पे इसे सेलेक्ट करने के बाद डिलीट वाले बटन पर क्लिक करेंगे, ये हमारा हट जाएगा, ठीक है। तो बटन हट गया। अब हम क्या करेंगे, सबसे पहले यहाँ पे देख सकते हैं आप व्यू सेलेक्ट है ऑटोमेटिक। तो व्यू हमारा क्या रहेगा, यहाँ पे प्लस पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे हम क्या करेंगे, देख सकते हैं एक बटन का ऑप्शन शो हो रहा होगा, तो इस बटन को हम ले आएंगे, इस पर क्लिक करेंगे तो ऑटोमेटिक ये आ जाएगा। गाइस इसमें आपको कोडिंग नहीं करना पड़ता है, स्केचवेयर में ब्लॉक सेट करते हैं जैसे ही वैसे ही ये बहुत ही ईजी है, बस आपको समझने में थोड़ा सा यहाँ पे दिक्कत आएगी, समझ जाइएगा एक बार तो आपको यहाँ पे कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने वाला है। ईजिली आप जो है सारा कोडिंग कर सकेंगे विदाउट कोडिंग के, मतलब सारा प्रोग्रामिंग इसमें सेट कर सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे बटन आ गया तो हमारा बटन का स्पेसिफिकेशन जैसे प्रॉपर्टीज़ होता था हम एडिट करते थे स्केचवेयर प्रो में, तो वैसे ही यहाँ पे प्लस पे क्लिक करेंगे तो देख सकते हैं कि अभी ऑन बटन सीक्वेंस है और यहाँ पे इस बटन का नाम है, देख सकते हो एंड्रॉयड टेक्स्ट करके ना इसका है, तो मतलब बटन का नाम जो है हेलो करके नाम है, ठीक है। तो बटन हम इस पर सेलेक्ट कर क्लिक करेंगे तो ये ऑटोमेटिक ऑरेंज कलर का हो जाएगा, ठीक है।
ये ऑरेंज कलर का हो जाता है, सॉरी येलो कलर का हो जाता है, तो फिर उसके बाद हम इसका जो है हम चेंज भी कर सकते हैं। तो बटन को चेंज करने के लिए हमें क्या करना होगा, यहाँ पे इस पेंसिल वाले बटन पे क्लिक करना होगा, ठीक है। और पेंसिल वाले पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे एडिट करने का ऑप्शन आ जाएगा। चलिए हम इसका नेम रख देते हैं क्लिक ओपन पेज, ठीक है। मतलब इसका, इस बटन का नेम रहेगा, क्लिक होगा तो ओपन पेज नाम है, सिर्फ क्लिक ओपन पेज नाम है, ठीक है। अब अभी अगर आप रन करेंगे, चलिए हम इसको रन करके आपको दिखाते हैं। ऊपर में इस वाले बटन पे क्लिक करेंगे तो रन करेंगे इसको, तो गाइस यहाँ पे क्या होगा कि रन कर लेंगे इसमें, तो आपको जो है अभी हमारा बटन शो होगा, जहाँ टेक्स्ट व्यू शो हो रहा था वहाँ अब हमारा जो है बटन शो होगा, क्योंकि हमने बटन लिया है, ठीक है। गाइस वीडियो को एंड तक देखिएगा, वीडियो भले ही लंबा होगा लेकिन पूरी एक्सप्लेनेशन देने वाला हूँ, एक बार वीडियो देख लीजिएगा तो आपको प्रॉब्लम नहीं आएगा, ठीक है। चलिए यहाँ पे अपडेट कर लेते हैं गाइस, इसे अपडेट कर लेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं ये हमारा बटन शो हो रहा है यहाँ पे। अब इस पर क्लिक करेंगे तो कुछ भी ओपन नहीं हो रहा है, ठीक है। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे कि हम चाहते हैं कि इस बटन पे क्लिक हो तो हमारा नेक्स्ट पेज में चला जाए, ठीक है। तो चलिए फिर से आ जाते हैं यहीं, बैक कर लेते हैं। और यहाँ पे ये तो हो गया बटन क्लिक का। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, यहाँ पे इसको, ये हमारा मेन एक्टिविटी के अंदर है, देख सकते हैं ये माइनस का साइन लगा हुआ है, मतलब मेन एक्टिविटी के अंदर है। तो माइनस पे क्लिक करेंगे तो सारा जो है ये प्लस आ गया, मतलब जितना भी हमारा अभी हमने किया था मेन एक्टिविटी के अंदर किया था। सेम हम क्या करेंगे, अब हम एक नया पेज क्रिएट करेंगे, ठीक है। नया पेज क्रिएट करेंगे, पेज मतलब एक्टिविटी क्रिएट करेंगे। तो नया एक्टिविटी क्रिएट करने के लिए यहाँ पे फीचर्स आपको देखने को मिलेगा। तो इस फीचर्स वाले बटन ऑप्शन पे हम एक बार टैप करेंगे तो ये येलो कलर का हो जाएगा, ठीक है गाइस। अब यहाँ पे इस पे क्लिक करने के बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पे प्ल-, प्लस का साइन दिख रहा होगा, इस प्लस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं आपको दिख रहा होगा एक्टिविटी। तो सिंपल हम इस पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे देख सकते हैं एक्टिविटी वन आ गया, ठीक है। आप चाहे तो इसे ऊपर नीचे भी कर सकते हैं, ये ऊपर भी कर सकते हैं और होम को नीचे भी कर सकते हैं। जैसे ये मेन एक्टिविटी है, इसको हम नीचे भी कर सकते हैं। कैसे करेंगे, सिंपल है, देख सकते हैं ये वाला आइकन है तो हम ज-, ऊपर करना चाहते हैं, जैसे ऊपर वाला पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे देख सकते हैं नीचे का आइकन ऑटोमेटिक शो हो गया, ठीक है। ये वाला यहाँ पे देख सकते हैं, तो हम डायरेक्टली इस पे क्लिक कर देंगे तो ये देख सकते हैं कि हमारा जो एक्टिविटी वन जो ऊपर चला गया, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, इस एक्टिविटी का नाम चेंज करेंगे। तो अब हम इस पे क्लिक करेंगे, मतलब सेलेक्ट करेंगे इसको, ठीक है। सेलेक्ट हो जाएगा तो यहाँ पे ये वाला ऑप्शन आपको दिख रहा होगा एडिट वाला, तो इस पे क्लिक करेंगे, इसका नेम रखेंगे होम, ठीक है, होम रखते हैं तो ये होम हो गया। अब एक्टिविटी होम, अब हम होम के अंदर जो है एक देख सकते हैं प्लस है, तो प्लस पे क्लिक करेंगे तो ये देख सकते हैं इसके अंदर भी हमारा ऑटोमेटिक ऐड हो जाता है टेक्स्ट व्यू। देख सकते हैं टेक्स्ट व्यू ऐड हो गया। इस टेक्स्ट व्यू का नाम है हेलो, तो हम इस पर सेलेक्ट करके, ठीक है, सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे एडिट पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे हम इसका हेलो की जगह होम कर देते हैं ताकि आपको समझ में आए कि होम एक्टिविटी है हमारा शो होगा, ठीक है। अब होम सेलेक्ट हो गया। अब देख सकते हैं यहाँ पे स्पेसिफिकेशन में देखेंगे कि टेक्स्ट का स्पेसिफिकेशन दिया, प्रॉपर्टीज, मतलब प्लस पे क्लिक करेंगे तो टेक्स्ट का प्रॉपर्टी आ जाएगा, मतलब टेक्स्ट में आप साइज इंक्रीज कर सकते हैं, डिक्रीज, मतलब बहुत सारे फीचर्स जो है कर सकते हैं, ठीक है। तो रेड कलर है, देख सकते हैं टेक्स्ट का कलर रेड में शो होगा। तो ये हमारा फिर से हम क्या करते हैं, इसको हम माइनस कर देते हैं, ठीक है। ये कौन सा एक्टिविटी था, होम वाला, तो होम पे माइनस कर देते हैं, हमारा फिर से दो एक्टिविटी हो गया, एक्टिविटी वन होम एक्टिविटी और मेन एक्टिविटी। तो हमारा स्टार्टिंग में जो है मेन एक्टिविटी ओपन होगा गाइस, ध्यान रखिएगा आप, ऊपर करने से आपका होम एक्टिविटी ओपन नहीं होगा, स्टार्टिंग में मेन एक्टिविटी ओपन होगा, क्योंकि हमारा सेट जो प्रोग्राम है वो हमारा मेन एक्टिविटी सेट है। वो कैसे हम देखेंगे, वो देख सकते हैं आप यहाँ से गाइस कि आप देख सकते हैं यहाँ पे अगर आएंगे तो देख सकते हैं ये लॉन्चर एक्टिविटी है। आप अगर उसको होम एक्टिविटी को लॉन्चर बनाना चाहते हैं तो इसको डिलीट करके और वहाँ पे उसको ये लगाना पड़ेगा ये कोड को, ठीक है। तो हम इसे इसी तरह रहने देते हैं, ठीक है। अब हम क्या करेंगे कि इसी एक्टिविटी के अंदर जो है बटन हमारा होम में शुरू में आएगा, तो हमने जो बटन लिया था देख सकते हैं बटन करके, इसका नेम भी दे सकते हैं बटन वन टू थ्री करके दे सकते हैं, ठीक है। तो हम अभी कुछ नहीं देंगे। अब ये हमारा देख सकते हैं कि ये हमारा आ चुका है, ठीक है। अब यहाँ पे क्या करेंगे कि हम इस बटन पे क्लिक होगा तो हमारा होम एक्टिविटी में चला जाए। तो होम एक्टिविटी में जाने के लिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पे कुछ ऐड करेंगे। क्या ऐड करेंगे गाइस, हम सिंपल क्या करेंगे, इस क्लिक पे क्लिक करेंगे, ठीक है। क्लिक पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे ये वाला ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा, प्लस वाला एक, ठीक है। तो प्लस वाला पे क्लिक करके और यहाँ पे देख सकते हैं एरे बहुत सारे फीचर्स आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पे इंटेंट करके आपको एक फीचर देखने को मिलेगा, इस पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे एक्स्ट्रा फीचर ये सब देखने को मिलेगा। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, सर्च भी कर सकते हैं एक्टिविटी, ठीक है। इस तरह से करके आप सर्च भी कर सकते हैं गाइस। तो ये सर्च में नहीं आ रहा है, ठीक है। चलिए ये सर्च में नहीं आ रहा है तो हम क्या करते हैं, ये बटन पे क्लिक करते हैं, ठीक है। बटन पे क्लिक करके यहाँ पे प्लस पे क्लिक करेंगे, ठीक है गाइस। यहाँ पे प्लस पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे सबसे पहले हम सर्च करेंगे, आ, सर्च करेंगे एक्टिविटी, ठीक है गाइस। देख लेते हैं, ये पर भी सर्च में हमारा नहीं आ रहा है, ठीक है।
गाइस आपको ध्यान रखना होगा जब भी आप ये सब चीज़ें करेंगे आपको ध्यान रखना होगा कि मैं क्या कर रहा हूँ, ठीक है। अभी चलिए ये बटन पे क्लिक नहीं करेंगे। सबसे पहले हम क्या करेंगे, हाँ, ये ऑन क्लिक वाले ही बटन पे क्लिक करेंगे, ठीक है, कि हमारा जब क्लिक होगा तो हमारा क्या होना चाहिए, दूसरा एक्टिविटी में जाना चाहिए, मतलब होम में चला जाना चाहिए, ठीक है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले आ, ये प्लस वाले पे अभी नहीं क्लिक करेंगे, हमको ऐड करना है तो प्लस पे क्लिक करते हैं, ठीक है। लेकिन हमको प्रोग्राम करना है तो इस पे क्लिक करके हम करेंगे, ठीक है। अब यहाँ पे देख सकते हैं एक्टिविटी है, एक्टिविटी के अंदर जो हमारा है एक शो होगा ऑन करके, ठीक है। ध्यान रहेगा इस, हमको दूसरा एक्टिविटी में इसमें जाना है तो ऑन, ये देखते हैं एक्टिविटी डॉट स्टार्ट ऑन, ठीक है। ये वाली को हम इसे लाएंगे यहाँ पे और ये हमारा देख सकते हैं ये प्लस पे आ गया, ठीक है। तो हमारा जब बटन पे क्लिक हो रहा था तो हमारा क्या हो रहा था गाइस, यहाँ पे ये सबसे पहले हाँ सीक्वेंस आ गया हमारा, ऑन आ गया, ठीक है। तो ऑन को हम नहीं करेंगे, हाँ पहले सीक्वेंस यहाँ पे हम सेट करेंगे गाइस, ये सीक्वेंस ही रहने देते हैं, इसका जो सीक्वेंस था। आप बैक भी कर सकते हैं इससे, ठीक है गाइस। चलिए हम्म, बैक हमको करना है तो बैक करने के लिए सबसे पहले हाँ, आप इस पे क्लिक करेंगे, ठीक है। चलिए बैक कर लेते हैं, हमारा सीक्वेंस ही जैसे है वैसे ही रहने देते हैं। हम क्या करते हैं यहाँ पे हम, हम सबसे पहले इसमें नहीं गाइस, हम सबसे पहले एक एक्टिविटी को ऐड करते हैं यहाँ पे, इस पे क्लिक करके और यहाँ पे प्लस पे क्लिक करेंगे। सबसे पहले एक्टिविटी को ऐड करेंगे, ठीक है, कि क्लिक होगा तो एक्टिविटी हमारा जो ऐड हो जाना चाहिए, ठीक है। तो देख सकते हैं ये वाला एक्टिविटी हमारा ऐड हो गया, ठीक है। ध्यान रहे, हमेशा ध्यान रहे, ये प्लस पे क्लिक करते हैं तो नीचे में ऐड होगा और ये वाला ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो हमारा जो उसी में चेंजेस होगा, ठीक है। तो ये चीज़ें ध्यान रखना है दो चीज़ का, ठीक है। सबसे पहले हमने क्या किया, ये हमारा सीक्वेंस उसी तरह रहेंगे और हम ऐड करेंगे एक्टिविटी ऑन स्टार्ट। अब क्या होगा कि यहाँ पे ऑन एक्टिविटी यहाँ पे सेलेक्टेड है। अब कौन सा एक्टिविटी हमारा जाएगा जब बटन पे क्लिक होगा उस एक्टिविटी का नाम देंगे। तो हम सबसे पहले देख सकते हैं इसका नेम है होम, जैसा लिखा हुआ है एज इट इज़ वैसा ही लिखना है, ठीक है। तो हमको इसको एडिट करना है। एडिट करने के लिए हम इस पर जो है ऐसे क्लिक करते हैं, ठीक है गाइस। ये एडिट करने के लिए हम इस पर क्लिक करेंगे और हम इसको एडिट करेंगे, ठीक है।
चलिए गाइस एडिट करेंगे। तो सबसे पहले हम एडिट करेंगे, इस पर क्लिक करेंगे एक्टिविटी, ये एक्टिविटी है, इस पर क्लिक करके एम्प्टी जो है उसको हम एडिट करेंगे। तो यहाँ पे हमारा जो है क्या है, यहाँ पे हम क्या करेंगे, पेंसिल वाले पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे आगे एडिट करने का और होम इसका नेम रख देंगे, ठीक है। ये होम हो गया तो ये ऑटोमेटिक ऊपर में एडिट हो गया, ठीक है। ये होम हमारा आ गया, तो ये हो गया हमारा गाइस, ठीक है। अब यहाँ पे हमारा ये तो सेट हो गया, सिंपल करना था कुछ नहीं। यहाँ पे एक्टिविटी हमने होम सेट कर दिया कि हमारे जब एक्टिविटी ये होगा तो हमारा होम पे चला जाएगा। अब इसे हम रन कर देते हैं और रन करने के बाद देख सकते हैं गाइस ये हमारा जो है होम एक्टिविटी में ऑटोमेटिक जो है चला जाएगा जब हमारा बटन पे क्लिक होगा गाइस, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना है इस सब चीज़ों को और आपको क्या करना है, सेम प्रोसीजर को अप्लाई करना है। अप्लाई करने के बाद जो है यहाँ पे आप उस टाइप से फीचर्स को ऐड कर पाएंगे। तो देख सकते हैं ये बटन है हमारा और बटन पे क्लिक करेंगे तो होम एक्टिविटी में आ गया, देख सकते हैं आ गया, ठीक है गाइस। तो इस तरह से नेक्स्ट एक्टिविटी में आप जाने का बटन जो है क्रिएट कर सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही गाइस, और आई होप ये वीडियो आपको पसंद आई हो। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।